ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्रोतागणों, मैं पंडित निरंकार त्रिपाठी आप सभी का धर्म कर्म पंचांग चैनल पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Pitrudosh Kya Hota Hai, Pitrudosh की पहचान कैसे करें और इसकी शांति का उपाय कैसे करें। कुंडली में Pitrudosh का लगना बहुत अशुभ माना जाता है। इसके लगने से व्यक्ति के जीवन में कई प्रकार की परेशानियां खड़ी हो जाती हैं। अगर किसी व्यक्ति के मृत्यु के बाद उसका विधि विधान से अंतिम संस्कार ना किया गया हो या फिर किसी की अकाल मृत्यु हो गई हो तो उस व्यक्ति के परिवार के लोगों को कई पीढ़ियों तक Pitrudosh का दंश झेलना पड़ता है। श्रोतागणों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आपको धर्म कर्म पंचांग चैनल पर धर्म से संबंधित वीडियो हमेशा मिलते रहेंगे। अब आप सबसे पहले जानें कि आप पर Pitrudosh है या नहीं। Pitrudosh होने पर वैवाहिक जीवन में हमेशा तनाव बना रहता है। पति पत्नी के बीच में हमेशा लड़ाई और झगड़े होते रहते हैं। घर में हमेशा कलेश होना, मानसिक अशांति बना रहना, बिना किसी कारण के घर में अशांति फैलना, विवाह में रुकावट आना, ज़्यादा कर्ज होना, जमा धन बर्बाद होना अर्थात बिना बेफिजूल के खर्चे करना, बीमारी आदि इसके लक्षण हैं। अगर यह सारी चीज़ें आपके साथ हो रही तो आप ये समझ लीजिए कि आप पर Pitrudosh है। ये तो साधारण पहचान हो गया। अब आप जान लीजिए कुंडली के अनुसार आप कैसे पहचान सकते हैं। यदि जातक की कुंडली के नौवें घर में सूर्य और राहु बैठे हों तो Pitrudosh माना जाता है, क्योंकि कुंडली का नौवां घर धर्म का घर होता है और यह पिता का घर भी होता है। अगर किसी भी प्रकार से जातक की कुंडली का नौवां भाव या नौवें भाव का मालिक राहु या केतु से ग्रसित है तो यह हंड्रेड परसेंट Pitrudosh के कारणों में आ जाता है, क्योंकि नौवां भाव पिता का भाव होता है तथा सूर्य पिता का कारक होता है। उसके साथ साथ नवम भाव उन्नति, आयु, तरक्की, धर्म का भी कारक होता है। और इस पर जब राहु जैसा पापी ग्रह अपनी अशुभ छाया डालता है तो Pitrudosh बन जाता है। तो आप कुंडली के भाव को देख करके भी Pitrudosh का पहचान कर सकते हैं। अब आप ये जान लीजिए कि Pitrudosh Kyu Lagta Hai, इसका क्या कारण है। तो आप ध्यान से सुनिएगा, जो Pitrudosh के मेन कारण होते हैं, मुख्य कारण होते हैं, वो है माता पिता का अनादर करना, पिछले जन्म में आपने कोई पाप किया होगा, अपने माता पिता को सताया होगा, उनकी सेवा अच्छी तरीके से नहीं किए होंगे, घर के पितरों या बड़ों ने धर्म बदला होगा, घर के आसपास में किसी मंदिर में तोड़फोड़ हुई होगी या कोई पीपल का पेड़ काटा गया होगा। आप किसी पाप कर्म में संलग्न हैं जिसके कारण आपके पूर्वज आपसे रुष्ट चल रहे हैं। आपने गाय, कुत्ता या फिर किसी निर्दोष जानवर को सताया होगा। परिवार में किसी की अकाल मृत्यु होने पर भी Pitrudosh लग जाता है। पितरों का श्राद्ध विधि विधान से यदि आप नहीं कर रहे हैं, गौ हत्या करने पर या कभी आपसे गलती में गौ हत्या हो गई हो या पूर्वज ने गौ हत्या कर दिया हो, परिवार में पूजा पाठ ना किया जाना, ये कारण होते हैं जो Pitrudosh लगते हैं। अब इसके निवारण के भी उपाय आप जान लीजिए। वैसे Pitrudosh निवारण के बहुत से उपाय हैं, कुछ तो बहुत खर्चेलू हैं और कुछ नॉर्मल में भी काम चल जाता है। तो मैं आज जो नॉर्मल है, जो कम खर्चे में है, मैं उसको आपको बताता हूँ। अश्विनी मास कृष्ण पक्ष में पूर्वजों को उनकी मृत्यु की तिथि के अनुसार तिल, पुष्प, अक्षत, जल के साथ पूजन, पिंडदान, तर्पण करके ब्राह्मणों को अपने सामर्थ्य के अनुसार भोजन, फल, वस्त्र, दक्षिणा आदि दान करना चाहिए। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, जिन लोगों को अपने पूर्वजों का जन्म की तिथि ना मालूम हो, उन्हें अश्विन मास की अमावस्या को पूर्ण विधि विधान से तिल, पुष्प, अच्छा जल सहित पिंडदान, तर्पण करके ब्राह्मणों को सामर्थ्यानुसार दक्षिणा करना चाहिए। अब अन्य उपाय भी थोड़ा सा आप जान लीजिए। पितृपक्ष के समय गाय, कुत्ता एवं चिड़ियों को चारा देना चाहिए, इससे Pitrudosh कम होता है। प्रत्येक सोमवार को कंडे की धूनी लगाकर उसमें खीर का भोग दक्षिण दिशा में पितरों का आवाहन करके उनसे अपने कर्मों के लिए क्षमा याचना करना चाहिए, इससे भी Pitrudosh कम हो जाता है। अपने परिवार के स्वर्गवासी व्यक्ति का तस्वीर दक्षिण दिशा की दीवार में लगाकर उस पर हार चढ़ाना चाहिए एवं प्रतिदिन उनकी वंदना करें एवं अपने द्वारा किए गए गलतियों का क्षमा मांगें तो Pitrudosh कम हो जाता है। तो श्रोतागणों, आज आपने जाना कि Pitrudosh क्या होता है, इसके उपाय क्या हैं और इसकी पहचान क्या है। तो अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो और आप लोग अच्छी तरीके से समझ गए हो कि Pitrudosh क्या होता है और ये क्यों आता है, तो वीडियो को लाइक एवं कमेंट जरूर कीजिएगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।